नमस्कार, जय हिंद। gk का प्रैक्टिस सेट पेपर लेकर आए हैं। क्वेश्चन बहुत ही शानदार हैं, कोशिश कीजिए आधे प्रश्न सही करने का। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमाने से पहले भारत किससे बने मुलायम कपड़ों का निर्यात करता था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमने से पहले भारत सूती एवं रेशम की जो मुलायम कपड़े होते थे उनका निर्यात करता था। भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य इनमें से कौन सा था? सबसे बड़ा सामंती राज्य, तो भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य था आपका हैदराबाद राज्य। ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद राज्य राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने हिंदू धर्म के कई अनुष्ठानों के खिलाफ प्रचार किया, जैसे कि मूर्ति पूजा, जन्म से जाति, पशु बलि और वेदों को पढ़ने के लिए महिलाओं पर प्रतिबंध? तो इन सभी का विरोध किया था स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। ऑप्शन नंबर यहां पर भी स्वामी दयानंद सरस्वती जी के खिलाफ प्रचार किया था। लाल बलुआ पत्थर का कौन सा प्रसिद्ध किला मुगल शासकों के शाही शहर को घेरता है, जिसमें जहांगीर महल, खास महल, दीवाने खास और दो खूबसूरत मस्जिद भी शामिल हैं? तो लाल बलुआ पत्थर का ये जो प्रसिद्ध किला है वो है आगरा का किला। आगरा के किले के अंदर क्या क्या है? जहांगीर महल, खास महल, दीवाने खास और दो खूबसूरत मस्जिद। Option number A Agra fort right answer हो जाए। कोर्ट लिखा है, आगरा फोर्ट होना चाहिए, आगरा का किला। इनमें से कौन सा आंदोलन लाल बाल पाल द्वारा शुरू किया गया था? तो लाल बाल पाल के द्वारा जो आंदोलन शुरू किया गया था वो था आपका स्वदेशी आंदोलन। ऑप्शन नंबर डी स्वदेशी आंदोलन लाल बाल पाल के द्वारा शुरू किया गया था, राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे पहला मुस्लिम अध्यक्ष था Badruddin Tyabji. Option number C Badruddin Tyabji right answer है। महाराजा सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित जंतर मंतर क्या है? तो महाराजा सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित जंतर मंतर खगोलीय वेधशाला या एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है। Option number D right answer है। पाकिस्तान में सिंधु नदी को किस उर्दू नाम से संबोधित किया जाता है? तो पाकिस्तान में सिंधु नदी को दरिया ए सिंध कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी दरिया ए सिंध राइट आंसर है। भारतीय कांग्रेस का पहला सम्मेलन कहां आयोजित किया गया था? तो भारतीय कांग्रेस का सबसे पहला सम्मेलन मुंबई में आयोजित हुआ था। Option number C. Azad Hind Fauj Indian National Army INA का गठन कब हुआ था? तो आईएनए का जो गठन हुआ था 1942 में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी 1942 राइट आंसर है। विजयनगर साम्राज्य पर सबसे पहले किस राजवंश ने शासन किया था? तो विजयनगर साम्राज्य पर सबसे पहले संगम राजवंश ने शासन किया था। ऑप्शन नंबर बी संगम राजवंश राइट आंसर है। <clears throat> भारत में पुर्तगाली शासन की आधारशिला किसने रखी थी? तो भारत में पुर्तगाली शासन की जो आधारशिला रखी थी माना जाता है Alfonso de Albuquerque. Option number D Alfonso de Albuquerque right answer है। डैश का फौजदार नियुक्त होने के पश्चात हैदर अली ने अपनी स्थिति को सुदृढ़ किया। तो हैदर अली डिंडीगुल का फौजदार नियुक्त हुआ था और उसने उसके बाद अपनी स्थिति को सुदृढ़ किया। डिंडीगुल का फौजदार हैदर अली।
इनमें से किनके बारे में नरम दलीय पद का प्रयोग नहीं किया जा सकता? नरम दलीय पद का प्रयोग नहीं किया जा सकता। तो गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी और फिरोज शाह मेहता ये नरम दल के थे। विपिन चंद्रपाल ये नरम दलीय नहीं थे, ये गरम दलीय थे। विपिन चंद्रपाल याद रखिएगा, ये गरम दलीय सदस्य कहलाते थे। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत गरीबी और अर्थव्यवस्था पर दादा भाई नौरोजी ने किस पुस्तक को लिखा? तो दादा भाई नौरोजी ने गरीबी और अर्थव्यवस्था पर poverty and un British rule in India को लिखा था। ऑप्शन नंबर सी ये बुक लिखी थी। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? गलत दिया गया है। तो निजाम शाही अहमदनगर बिल्कुल सही है, आदिल शाही बीजापुर बिल्कुल सही है, कुतुब शाही गोलकुंडा भी सही है, बरीद शाही बिरार, ऑप्शन नंबर सी यहां पर गलत दिया गया है। बाकी तीनों सही हैं, निजाम शाही अहमदनगर, आदिल शाही बीजापुर और कुतुब शाही गोलकुंडा। निम्नलिखित में से किस शासक के द्वारा प्रत्येक पांच वर्ष में प्रयाग में एक धार्मिक सभा का आयोजन किया जाता था? तो प्रयाग में प्रत्येक पांच वर्ष में हर्षवर्धन के द्वारा एक धार्मिक सभा का आयोजन किया जाता था। ऑप्शन नंबर डी हर्षवर्धन, राजा हर्षवर्धन राइट आंसर है। कृष्णदेव राय के दरबार में, दरबार के अष्ट दिग्गज में कौन शामिल थे? अष्ट दिग्गज में इनमें से कौन शामिल थे? तो अष्ट दिग्गज की बात करें तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उनके दरबार के आठ महान कवि शामिल थे। ऑप्शन नंबर ए उनके दरबार के आठ महान कवि राइट आंसर है। बुद्ध को क्या मान्य नहीं था? मूर्ति पूजन, मृत्यु पश्चात जीवन के अस्तित्व या बलि? तो बुद्ध को मूर्ति पूजन और बलि मान्य नहीं था। मृत्यु के पश्चात जीवन के अस्तित्व को मानते थे बुद्ध, मृत्यु के पश्चात जीवन के अस्तित्व को मानते थे, मूर्ति पूजन और बलि के खिलाफ थे। प्राचीन कालीन शासन कला एवं राज्य व्यवस्था उल्लेख कहां मिलता है? तो प्राचीन कालीन शासन कला और राज्य व्यवस्था का उल्लेख अर्थशास्त्र में मिलता है। ऑप्शन नंबर सी अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी आप कमेंट करके बता सकते हो तो बताओ। अर्थशास्त्र नामक जो पुस्तक है किसने लिखी है? निम्नलिखित में से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में कौन सा युद्ध हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर बी तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। पल्लवों की राजधानी किस शहर में थी? तो जो पल्लवों की राजधानी थी वो थी आपकी Kanchipuram. Option number B Kanchipuram पल्लवों की राजधानी थी। बा-, बंगाल विभाजन किस वर्ष में हुआ था? तो बंगाल विभाजन आप देखेंगे तो उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हुआ था। ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हुआ था। किस शताब्दी में अशोक का साम्राज्य था? तो अशोक का साम्राज्य था ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में। ऑप्शन नंबर बी ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में अशोक का साम्राज्य था।
भारत पर तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत पर किस राजवंश का शासन था? तो भारत पर तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत पर तुगलक वंश का शासन था। ऑप्शन नंबर बी तुगलक वंश राइट आंसर है। बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो बहमनी साम्राज्य की स्थापना अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने की थी। Option number D, Alauddin Hasan Bahman Shah. जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो जय हिंद का नारा एस सी बोस, सुभाष चंद्र बोस जी का यह नारा था जय हिंद। Option number C Subhash Chandra Bose ji का नारा था। किसे भारत के लोह पुरुष के रूप में जाना जाता है? तो भारत का लोह पुरुष कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। Option number C Sardar Vallabh Bhai Patel ji को। किसे भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में जाना जाता है? तो भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में दादा भाई नौरोजी प्रसिद्ध हैं। Option number A Dada Bhai Naoroji right answer है। भारत छोड़ो आंदोलन की प्रतिक्रिया स्वरूप किसकी प्रतिक्रिया शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन क्रिप्स प्रस्ताव के प्रतिक्रिया स्वरूप शुरू हुआ था। Option number B right answer है। लॉर्ड मैकाले का संबंध है तो लॉर्ड मैकाले संबंधित हैं अंग्रेजी शिक्षा से। ऑप्शन नंबर सी अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा देने से। धन्वंतरी का नाम जुड़ा है इनमें से किससे? तो धन्वंतरी प्रसिद्ध भारतीय औषधियों से ये जुड़े हैं। भारतीय औषधियों से धन्वंतरी का नाम जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित में से किस रचना के लिए रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया गीतांजलि के लिए। Option number C Gitanjali right answer है। सिराजुद्दौला की हार डैश के युद्ध में हुई थी। तो सिराजुद्दौला की जो हार हुई थी प्लासी के युद्ध में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी प्लासी का युद्ध राइट आंसर है। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध जी ने सबसे पहला प्रवचन दिया था सारनाथ में। Option number B Sarnath right answer है। शक युग आरंभ हुआ कब से? तो शक संवत या शक युग सन 78 ईस्वी से आरंभ हुआ। ऑप्शन नंबर डी सन 78 ईस्वी राइट आंसर है। प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हेनसांग आया था हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत। ऑप्शन नंबर ए हर्षवर्धन के शासनकाल में। इंडिका इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के लेखक है Megasthenes. Option number B Megasthenes Indica के लेखक हैं। इंडिका किसने लिखी? सेम क्वेश्चन, तो यहाँ पर आपको आ जाएगा मेगास्थनीज। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर है। पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण अनंत वर्मन चोडगंगे द्वारा किया गया था। Option number A right answer है। गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश के संस्थापक थे Qutubuddin Aibak. Option number D Qutubuddin Aibak right answer है। दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया था? तो दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण कराया था शाहजहां ने। Option number C Shahjahan right answer है। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत के शासक थे अकबर। Option number B.
सन अठारह सौ अठारह ईस्वी के विद्रोह में किसने भाग नहीं लिया था? तो यहाँ पर आपको जो नाम दिए गए उनमें से भगत सिंह जी ने भाग नहीं लिया था। ऑप्शन नंबर भी भगत सिंह जी ने भाग नहीं लिया था। The servant of India society के संस्थापक कौन थे? तो the servant of India society के संस्थापक थे जी के गोखले जी, ऑप्शन नंबर बी। दिल्ली को किस वर्ष भारत की राजधानी बनाया गया था? तो दिल्ली को भारत की राजधानी 1911 में बनाया गया था, ऑप्शन नंबर बी 1911 में दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया था। चौरी चौरा घटना के कारण किस आंदोलन को अचानक रोकना पड़ा? तो चौरी चौरा घटना के बाद असहयोग आंदोलन को अचानक ही रोकना पड़ा, ऑप्शन नंबर सी असहयोग आंदोलन। निम्न में से किस आंदोलन में गांधी जी ने अपनी गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल को शस्त्र की तरह प्रयोग किया? तो गांधी जी ने भूख हड़ताल को शस्त्र की तरह प्रयोग किया था अहमदाबाद हड़ताल 1918 में, ऑप्शन नंबर ए अहमदाबाद हड़ताल 1918। तीन आईएनए जवानों की प्रसिद्ध सुनवाई के समय वकील कौन था? तो तीन आईएनए जवानों की प्रसिद्ध सुनवाई के समय वकील थे Bhula Bhai Desai, option number A Bhula Bhai Desai right answer है। किस वर्ष में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन ईसा सन 1942 में स्टार्ट हुआ था, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड डफरिन थे, option number C Lord Dufferin right answer है। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? तो वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार की उपाधि बारदौली की महिलाओं ने दी थी। बारदौली सत्याग्रह में बारदौली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार की उपाधि दी थी। भारत में संपूर्ण क्रांति के पक्षधर का नाम बताइए। तो भारत में संपूर्ण क्रांति के पक्षधर थे Jayaprakash Narayan ji, option number A Jayaprakash Narayan ji right answer है। शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग किस वर्ष में आरंभ हुआ? तो शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग 78 एडी में स्टार्ट हुआ, ऑप्शन नंबर सी 78 एडी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भीमबेटका गुफाएं कहां स्थित हैं? तो भीमबेटका गुफाएं आपकी यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। भीमबेटका गुफाएं आपकी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर यहां पर भी मध्य प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा भीमबेटका के लिए। यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल महाबलीपुरम के स्मारकों का समूह जो पल्लव राजाओं द्वारा स्थापित किया गया था, राज्य और किस जिले में है? तो याद रखना महाबलीपुरम के स्मारकों की बात हो रही है। महाबलीपुरम के स्मारक है तमिलनाडु राज्य और कांचीपुरम में। कहां पर है? तमिलनाडु राज्य कांचीपुरम में है महाबलीपुरम के स्मारक, option number B Tamil Nadu Kanchipuram यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। वर्ष 1920 एवं 1922 के बीच गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस सकारात्मक कार्य का अंश नहीं है? कौन सा इसका अंश नहीं है? तो यहां पर आपको कुछ वाक्य दिए गए हैं।
स्वदेशी को प्रोत्साहन बिल्कुल सही था, अस्पृश्यता हटाना बिल्कुल सही था, हिंदू मुस्लिम एकता को प्रोत्साहन ये भी बिल्कुल सही था। विदेशी वस्तुओं की खरीदी, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया था, खरीदी नहीं, तो ऑप्शन नंबर डी ये गलत दिया गया है। बाकी ऊपर के तीनों बिल्कुल सही आंसर है इस प्रश्न के लिए। भारतीय इस्लामी शिल्पकला जो कुतुब मीनार एवं अलाई दरवाजा जैसे स्मारकों में दृष्टिगोचर है, भारत के किस युग का, युग से संबंधित है बताइए। भारतीय इस्लामी शिल्पकला, शिल्पकला जो कुतुब मीनार में अलाई दरवाजे में दृष्टिगोचर है, मतलब आपको देखने को मिल सकती है, किस सल्तनत की है? तो याद रखना कुतुब मीनार अलाई दरवाजा की जो कला है दिल्ली सल्तनत के समय की, ऑप्शन नंबर बी दिल्ली सल्तनत के समय की है अलाई दरवाजा कुतुब मीनार की जो कला है, भारतीय इस्लामी शिल्प कला है। निम्नलिखित में से कौन वह भारतीय था जिसे ब्रिटिशों ने स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के कारण 18 वर्ष की आयु में ही फांसी दे दी थी? 18 वर्ष की आयु में ही फांसी दे दी गई थी खुदीराम बोस जी को। ऑप्शन नंबर ए पढ़िए यहाँ पर, खुदीराम बोस जी को स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के कारण 18 वर्ष की उम्र में ही फांसी दे दी गई थी। Option number A Khudiram Bose right answer है। वयस्क शिक्षा संगठन एडल्ट एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन AEO ज्ञान प्रसारक मंडली की शुरुआत किसने की थी? तो AEO इसकी जो शुरुआत की थी दादा भाई नौरोजी ने की थी। Option number A Dada Bhai Naoroji ने AEO की शुरुआत की थी, एडल्ट एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन की। भारत में अपने नियंत्रण को बढ़ाने हेतु ब्रिटिश और भारतीयों के बीच कई युद्ध लड़े गए थे, परंतु निम्नलिखित में से एक युद्ध इसमें शामिल नहीं था। यहाँ पर कुछ युद्धों के नाम दिए गए, इनमें से एक कोई शामिल नहीं था। कौन सा युद्ध शामिल नहीं था भारत, भारतीयों और ब्रिटिश के बीच में? तो एंग्लो सिख युद्ध भी हुआ था, एंग्लो मैसूर युद्ध भी हुआ था, एंग्लो बांग्ला युद्ध नहीं हुआ। Option number D Anglo Bangla युद्ध ये नहीं हुआ था, बाकी ऊपर के दोनों हुए हैं, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से मुगल सम्राटों जिन्होंने भारत, भारतीय उपमहाद्वीप पर शासन किया था का उल्टा अनुक्रम, मतलब अंतिम से पहले कौन सा है बताइए। तो यहां पर आपको उल्टा चलना है, चलिए चलते हैं उल्टे इसी बात पे। तो शाहजहां, शाह बहादुर, बहादुर शाह द्वितीय, उसके पहले औरंगजेब, उसके पहले शाहजहां, उसके पहले अकबर। ऑप्शन नंबर सी सही है। देखिए बहादुर शाह द्वितीय, उसके पहले थे औरंगजेब, उसके पहले थे शाहजहां, उसके पहले थे अकबर, अकबर के पहले हुमायूं और हुमायूं के पहले बाबर, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्रता आंदोलन के एक अंश के रूप में चिट्टागांव शस्त्रागार छापा में भाग लिया था? क्या हो जाएगा राइट आंसर?
तो स्वतंत्रता आंदोलन के एक अंश के रूप में प्रीति लता वाड़ेदार, ऑप्शन नंबर डी, इन्होंने भाग लिया था। इनका नाम आपने सुना होगा, नहीं सुना हो तो याद कर लो, एग्जाम में पूछा जाता है। चिट्टागांव शस्त्रागार छापा में भाग लिया था प्रीति लता वाड़ेदार, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से एक व्यक्ति ब्रिटिश, ब्रिटिशों द्वारा फांसी पर चढ़ाया गया था, स्वतंत्रता संग्राम क्रांतिकारी नहीं है। तो Chandrashekhar Azad ji, option number D, option number D यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, जिनको फांसी पर नहीं चढ़ाया गया था। चंद्रशेखर आजाद ने स्वयं को जो है गोली मारी थी। बाकी भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव जी को फांसी पर चढ़ाया गया था, याद रखना, ठीक है। चंद्रशेखर आजाद जी को फांसी पर नहीं चढ़ा पाए थे, वो पकड़ ही नहीं पाए थे। शिव का नर्तक स्वरूप चिदम्बरम स्थित प्रख्यात नटराज मूर्ति का निर्माण किसने किया था? तो नटराज मूर्ति का जो निर्माण कराया था वो चोल वंश के शासकों के द्वारा हुआ था। ऑप्शन नंबर सी चोल वंश के शासक राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत में शिक्षा की प्रगति की समीक्षा हेतु विलियम हंटर समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? तो विलियम हंटर समिति, इसका गठन किया गया था अठारह सौ बयासी में, ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ बयासी में विलियम हंटर समिति का गठन किया गया था, राइट आंसर है। निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत का सही क्रम बताओ। दिल्ली सल्तनत का सही क्रम, तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, सबसे पहले आया था गुलाम वंश, गुलाम के बाद खिलजी, खिलजी के बाद तुगलक, तुगलक के बाद लोधी। तो ऑप्शन नंबर भी पढ़िए, गुलाम, खिलजी, तुगलक, लोधी। यहां पर आपका ये क्रम बिल्कुल सही है, गुलाम, खिलजी, तुगलक, लोधी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन क्या पूछा गया है, स्वतंत्रता कालावधि के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे बताइए। स्वतंत्रता कालावधि के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? उस समय थे आपके जे बी कृपलानी जी कांग्रेस के अध्यक्ष। ऑप्शन नंबर डी पढ़िए, जे बी कृपलानी जी। यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जे बी कृपलानी जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन क्या पूछा गया है, वर्ष अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के दौरान गवर्नर कौन था? अठारह सौ पचासी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के दौरान Lord Dufferin, option number B यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, लॉर्ड डफरिन। उन्नीस सौ सात में भारतीय स्वतंत्रता लीग कहां विकसित हुई थी? तो भारतीय स्वतंत्रता लीग कैलिफोर्निया में विकसित हुई थी। ऑप्शन नंबर सी कैलिफोर्निया यहां पर राइट आंसर है। असेंबली बम कांड में भगत सिंह के साथ कौन मुख्य आरोपी था? तो असेंबली बम कांड में भगत सिंह के साथ बटुकेश्वर दत्त।
मुख्य आरोपी थे option number D Batukeshwar Dutt. Makka Masjid Hyderabad dash द्वारा संपूर्ण किया गया। तो मक्का मस्जिद जो हैदराबाद है, औरंगज़ेब के द्वारा संपूर्ण किया गया था। ऑप्शन नंबर डी औरंगज़ेब यहाँ पर राइट आंसर है। तमिलनाडु में हुए नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? तो तमिल तमिलनाडु में नमक सत्याग्रह हुआ था, सी राजगोपालाचारी जी ने उसका नेतृत्व किया था। Option number A C Rajagopalachari ji right answer है। यरवदा जेल कहाँ है? तो यरवदा जेल प्रसिद्ध है बहुत, और ये आपकी पुणे में है। ऑप्शन नंबर बी पुणे में है यरवदा जेल। गुलनाबाद की लड़ाई महमूद होताकी के नेतृत्व में साल किस साल में लड़ी गई? तो गुलनाबाद की लड़ाई 1722 में हुई। ऑप्शन नंबर बी 1722। वह औरत कौन है जिसने स्वतंत्रता के लिए लड़ने के लिए भारतीय महिलाओं की जागृति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? उन्हें भारत का, भारत की कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। भारत की कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। तो भारत की कोकिला के नाम से सरोजिनी नायडू जी को जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी। और इन्होंने स्वतंत्रता संघर्ष के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। Option number C Sarojini Naidu ji यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। पोताला महल का क्या महत्व है? पोताला महल, तो पोताला महल जो है आपका, ये यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। दलाई लामा का सर्दियों के समय का पुराना आश्रय स्थल है। Option number D Dalai Lama का सर्दियों के समय का पुराना आश्रय स्थल। जीरो माइलस्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते हैं, इसको क्या कहा जाता है? तो जीरो माइलस्टोन ये आपका नागपुर शहर में जो है, नागपुर शहर से है जीरो माइलस्टोन, और ब्रिटिशर्स जो है इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरी मापने के लिए करते थे। ऑप्शन नंबर सी नाग। 1505 में भारत में पहले पुर्तगाली वायसराय द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया था? तो 1505 में सबसे पहले किले का निर्माण कराया गया था पुर्तगालियों द्वारा Saint Angelo Fort. Option number A Saint Angelo Fort सबसे पहले बनवाया गया था। कुतुब मीनार जो दुनिया की सबसे ऊंची ईंटों की मीनार है, इसका निर्माण ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली सल्तनत के संस्थापक किसके आदेश के तहत किया गया? तो कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक के आदेश के तहत किया गया। ऑप्शन नंबर बी कुतुबुद्दीन ऐबक के आदेश के तहत किया गया। जलियांवाला बाग नरसंहार का बदला लेने के लिए लंदन में जनरल ओ डायर को किसने मारा था? तो जलियांवाला नरसंहार का बदला लेने के लिए लंदन में जनरल ओ डायर को सरदार ऊधम सिंह ने मारा था। ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सी धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों रूप से प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारत उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी शहर में है? तो धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों रूप से कुतुब शाही मकबरा ये नहीं है, बाकी बुलंद दरवाजा है, सलीम चिश्ती की दरगाह है और दीवाने खास, ये सभी आपके तीनों स्टार्टिंग के फतेहपुर सीकरी में है। कुतुब शाही मकबरे ये नहीं है फतेहपुर सीकरी में।
खुदाई खिदमतगार आंदोलन का संस्थापक कौन था इनमें से? और उसने उन्नीस सौ सैंतालीस में दृढ़ता से भारत और पाकिस्तान के विभाजन का विरोध किया था। तो राइट आंसर हो जाएगा खान अब्दुल गफ्फार खान खुदाई खिदमतगार आंदोलन के संस्थापक थे और दृढ़ता से भारत और पाकिस्तान के विभाजन का विद्रोह किया था इन्होंने।